नमस्कार मेरे दोस्तों, स्वागत है आपका siddhi consultancy में। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत दुर्लभ चीज़ लेकर आया हूँ। आप लोग खुद देख लीजिए, स्वयं देख लीजिए कि असली kali billi ki jer कैसी दिखती है और कैसी जेर होती है। दोस्तों ये 100% असली kali billi ki jer है। यदि आप इसमें देखेंगे इस जगह पे तो देखिए बिल्ली के बाल भी लगे हैं कि जन्म के समय पे ये बाल लगे होते हैं। दोस्तों ये billi ki jer प्राप्त की जाती है और ये देखिए कि ये जंगली kali billi ki jer कैसी दिखती है। जेर हमेशा साबुत होना चाहिए, इसमें ये जो स्पाइन जो नाल होती है ये पूरी इसमें लगी होना चाहिए, अन्यथा ये खंडित मानी जाएगी और किसी भी प्रकार से काम नहीं आएगी। आप देख सकते हैं कि बिल्ली की जो गर्भ नाल होती है वो कैसी होती है और कैसी दिखती है। ये देखिए, ये असली kali billi ki jer है। अब मैं आपको बताता हूँ कि असली kali billi ki jer प्राप्त करने के बाद इसका शुद्धिकरण किया जाता है। शुद्धिकरण के लिए इसमें किस प्रकार के लेप लगाए जाते हैं। लेप लगाने के लिए इसमें असली कुमकुम लिया जाता है, केसर लिया जाता है, कुछ कस्तूरी होती है और गौलोचन होता है। ये इसको लगाया जाता है। आप देख सकते हैं कि इस billi ki jer के ऊपर ये लेप लगाए गए हैं ताकि ये जेर जो है कभी ख़राब ना हो और शुद्ध बनी रहे। किसी भी चीज़ का सिद्धिकरण करने से पहले उसका शुद्धिकरण करना बहुत ही आवश्यक होता है। शुद्धिकरण करने के बाद ही उस जेर की या किसी भी वस्तु की सिद्धि की जाती है, जिससे सिद्धि सफल होती है और कई गुना ज़्यादा आप लोगों को इसके फ़ायदे मिलते हैं। आप देख लीजिए कि kali billi की असली जेर कैसी होती है, क्या आप सही जेर कहीं से ख़रीद रहे हैं या नहीं। इसके बहुत गुण होते हैं। माँ लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय इसको वस्तु माना जाता है। जिस घर में ये स्थापित होती है, जिस घर में ये होती है, उस घर में कभी भी धन और धान्य की कमी नहीं होती है। दिनों दिन उस घर में धन बढ़ता जाता है, घर में बरकत होती है, धंधा, बिजनेस, ये सभी चीज़ें बहुत अच्छी चलती हैं। आप देख सकते हैं, देखिए ये स्पाइन कॉट होती हैं जो गर्भनाल इससे पेट में जुड़ी रहती है। ये गर्भ आशय होता है जो जिसके अंदर ये थैली होती है। जब बच्चे जन्म लेते हैं तो इसी थैली के अंदर होते हैं और इसी थैली को साबत प्राप्त किया जाता है। आप देख सकते हैं इसमें ये दोनों जो नलियां हैं ये साबत हैं। ये जो billi ki jer है ये असरदार है और पूरी तरह से साबत है। अगर कहीं से टूटी होगी, ये दोनों में से कोई भी एक अगर जो नली है ये नहीं होगी तो ये जेर खंडित मानी जाएगी और उस जेर का आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा।
ये असली kali billi ki jer है दोस्तों, आप देख सकते हैं बहुत ही दुर्लभ होती है और इसको बहुत सारे मर्जन तंत्र की विशिष्ट जो साधनाएं होती हैं इससे उसको सिद्धि किया जाता है। सिद्धि करने के पश्चात ये इतनी असरदायी हो जाती है, इतनी पावरफुल होती है कि इसका किया गया कोई भी प्रयोग खाली नहीं जाता है, चाहे धन प्राप्ति का हो, धान्य प्राप्ति का हो, शादी विवाह का हो, वशीकरण का हो या अखंड रूप से माँ लक्ष्मी जी की प्राप्ति हो। देख सकते हैं ये भी एक बड़ी जेर है, दुर्लभ जेरें हैं, ये बिल्कुल साबत है। ये देखिए साइड में से थोड़ा सा आपको खुली हुई मिलेंगी क्योंकि यहीं से बच्चा बाहर निकलता है और इसके बाद इसको तुरंत ही प्राप्त की जाती है। दोस्तों ये असली जंगली kali billi ki jer है जो कि शत प्रतिशत असली होती है। आप इसको देखकर ही पहचान सकते हैं। इसकी गुणवत्ता की पूरी गारंटी है। किसी भी प्रकार से आपको कोई आ, शंका है तो आप इसको वापस करके 200% पैसे वापस ले सकते हैं। इसका ये बहुत बहुमूल्य चीज़ होती है। जिस भी जातक को ये मिलती है वो जातक हमेशा सुख समृद्धि और प्रगति की ओर आगे बढ़ता रहता है। ये सभी जेर दोस्तों बहुत दुर्लभ हैं। आप इसको देख सकते हैं, इसमें भी कुछ बिल्ली के बाल लगे हुए हैं क्योंकि जन्म जब लेती हैं तो उनको बहुत सारी परेशानियां देखनी पड़ती हैं, बहुत सारी परेशानियां उनको होती हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस जेर में भी बाल लगे हुए हैं। ये इसका असली होने का प्रमाण है। आप देख सकते हैं ये बिल्ली के जो भूरे कलर के जो बाल हैं, काले कलर के जो बाल हैं, ये लगे हुए हैं। ये दोस्तों जेर में थोड़ी सी स्मेल आती है, लेकिन ये बहुत पवित्र मानी जाती है billi ki jer. इसको रखने के उपाय अलग-अलग होते हैं। अगर धन प्राप्ति के लिए आप रखना चाहते हैं तो इसको काले कलर की मटकी में एक मुट्ठी हरा धनिया और कुछ कॉपर के सिक्के या घर में इस्तेमाल होने वाले सिक्कों के साथ इसको रख सकते हैं, जिससे कि आपके घर में धन धान्य की कमी कभी नहीं होगी। धन अचानक आपके घर में आएगा, सभी चारों दिशाओं से आपके घर में धन आएगा और एकत्रित होगा। ये billi ki jer करोड़पति बना सकती हैं लोगों को। ये billi ki jer बहुत ही ज़्यादा दुर्लभ होती हैं, बहुत ही ज़्यादा कारगर होती हैं। billi ki jer, बिल्ली की जड़ गर्भनाल, आप लोगों ने प्राचीन समय से ही आपके जो घर में जो बुजुर्ग लोग होंगे उन लोगों से सुना होगा कि किस प्रकार से मर्जन तंत्र का प्रयोग किया जाता है और किस प्रकार से kali billi ki jad को घर में रखा जाता है। एक चीज़ मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि कुछ उग्र विधियों में ही इसको सिंदूर में रखा जाता है, अन्यथा इसको सिंदूर में नहीं रखा जाता। तो जिस भी प्रकार से आप इसका सिद्धि कराएं या जिस भी प्रकार से जिस भी व्यक्ति से आप प्राप्त करें तो ध्यान रखें कि उससे आप ये सब कुछ संपूर्ण जानकारी लें कि इसको कैसे प्रयोग में लाना है और कैसे इसको रखना है।
दोस्तों, अमावस्या की रात्रि और पूर्णिमा की रात्रि में ही इसकी सिद्धि की जाती है। सिद्धि जातक के नाम पर होती है। इसकी महासिद्धियाँ दो दिन की होती हैं। दो दिन की महासिद्धि के बाद यदि आप इसको प्राप्त करके अपने घर में स्थापित करते हैं तो आश्चर्यजनक रूप से आपको आपके घर में धन का आगमन होता दिखेगा। माँ लक्ष्मी जी की कृपा होगी, आपके घर से दरिद्रता हमेशा और हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। यह बहुत ही मूल्यवान चीज़ होती है, बहुत रेयर मिलती हैं, बहुत ही दुर्लभ होती हैं। असली जंगली kali billi ki jer घर में रखने मात्र से ही घर में सभी समस्याओं का नाश होता है, दरिद्रता हमेशा के लिए ख़त्म होती है। जिस घर में बेरोजगारी होती है, जो घर के लोग कमाते नहीं हैं, यदि कमाते हैं तो घर में टिकता नहीं है पैसा, किसी भी प्रकार की अनेकों परेशानियां घेरे रहती हैं, काला जादू, जादू टोना, बुरी नज़र या घर में बीमारियां बनी रहती हैं, तो उस स्थिति में भी billi ki jer को घर में स्थापित कर सकते हैं। इसको स्थापित करने का तरीका ये है कि यदि धन के लिए आप रखना चाहते हैं, घर में सुख समृद्धि बनी रहे, घर के सदस्य निरोगी रहें, घर से दरिद्रता जाए, तो उसके लिए कुम्हार से काले कलर की एक छोटी मटकी लेकर आइए, उसमें एक मुट्ठी हरा धनिया डालिए, एक मुट्ठी आप उसमें आ, साबुत जो चावल होता है पूजा का वो रख सकते हैं। चावल पुराना हो तो बहुत अच्छी बात है, असली चावल खुशबूदार चावल आप रखिए। सौ ग्राम कपूर की टिकिया रखिए और ये जेर उसमें स्थापित करिए। घर से किसी भी प्रकार के जो पुराने सिक्के होते हैं आप उसमें दो, तीन या चार सिक्के डाल के उसका लाल कलर के से कपड़ा से मुंह बांधकर इसको रख सकते हैं। रखने का तरीका यह है कि सबसे पहले तिजोरी में आप सिंदूर से साथियाँ बनाइए ज़मीन पर, उस साथिये के ऊपर इस जेर की मटकी को स्थापित करिए। लोबान की धूनी या गूगल की धूनी आप इसको दे सकते हैं। धूनी देने के बाद चमेली का तेल का दिया लगाइए। ये दिया लगाने के बाद जब दिया ठंडा हो जाएगा तो उस तिजोरी को लॉक कर दीजिए। फिर देखिएगा कि आश्चर्यजनक रूप से आपके घर में धन की प्राप्ति हुई है और सर्व वर्ष हमेशा आजीवन जब तक आपके घर में ये जेर रखी है तब तक आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। आश्चर्यजनक रूप से आपके बिगड़े काम बनने लगेंगे, घर में धन आएगा और धन बहुत तेज़ी से घर में टिकेगा। आप लोग बहुत अच्छा इसका लाभ ले सकते हैं। अगर शत्रु परेशान करना है तो billi ki jer की जो मटकी आपने जहाँ पर स्थापित करी है, काले कलर के काजल से और शत्रु का नाम और उसके पिता का नाम लिखकर इस जेर के नीचे आप दबा दीजिएगा। देखिएगा कि आश्चर्यजनक रूप से शत्रु का शमन होता है। शत्रु आपसे कभी भी नहीं जीत पाएगा, ना ही किसी भी प्रकार का कोई लड़ाई झगड़ा कर पाएगा।
तो ये दुर्लभ billi ki jer हैं दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा दुर्लभ होती हैं, बहुत ही ज़्यादा कारगर हैं। इसके कई प्रकार से उपयोग में लिया जाता है, चाहे धन के लिए हो या बीमारियों को लेकर हो या किसी प्रकार का शत्रु शमन हो या किसी भी प्रकार की आपके घर में दरिद्रता हो, उन सब का नाश करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग कभी भी खाली नहीं जाता है, इसका प्रयोग अचूक होता है और हर स्थिति में ये आपके घर में आपको बहुत अच्छा लाभ देती है। दोस्तों ये बिल्ली का जेर आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारी वीडियो में जो नंबर चल रहा है इस नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ये billi ki jer शत प्रतिशत असली है, गारंटेड है और हर प्रकार से आपको फ़ायदा देने का काम करेगी। देखिए मैं एक बार फिर आपको बता देता हूँ कि असली billi ki jer को पहचानना आसान है। ये billi ki jer जेर होती है, इसका किसी भी प्रकार के अदर एनिमल में नहीं निकलती, चाहे कुत्ता हो या बिल्ली के उम्र के किसी भी जानवर हों, उनमें ये जेर नहीं निकलती है। केवल बिल्ली की जो जेर होती है, जो बिल्ली की गर्भनाल होती है, वही निकलती है और उसी को प्राप्त किया जाता है। ये एक बार में दो से पाँच तक निकलती हैं और किसी भी प्रकार के जो इनके आ, उपयोग होते हैं वो हमेशा कारगर होते हैं। आप इसको ध्यान से देख सकते हैं, इसकी नाल बिल्कुल साबुत होना चाहिए। साबुत billi ki jer काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसकी जो दोनों नाल आप देख सकते हैं, दो जो स्पाइन होती हैं, जो इसकी कॉर्ड होती है, आप देख सकते हैं कि वो क्लियर इसमें दिखती है। दोस्तों इसको मर्जन तंत्र से ही सिद्धि किया जाता है। मर्जन तंत्र लक्ष्मी शावर मंत्रों का ही एक आ, आ, ब्रांच होती है, एक अर्थ होता है जिसको मर्जन तंत्र कहा जाता है, बिल्ली तंत्र कहा जाता है। ये बिल्ली तंत्र जो होता है ये बहुत कम लोग जानते हैं, बाकी प्राचीन होता है ये तंत्र। इस तंत्र के द्वारा इसकी सिद्धि की जाती है जिससे कि माँ लक्ष्मी जी की स्वयं आपके घर में आगमन होता है। दोस्तों बिल्ली इतनी ज़्यादा एनर्जेटिक होती है कि किसी भी प्रकार की चीज़ों को भांप सकती है, पहले ही उसको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एनर्जी को अट्रैक्ट करती है बिल्ली। बिल्ली की जो नाल होती है काफ़ी पवित्र मानी जाती है। इसको घर में स्थापित किया जाता है, अपने दुकान में स्थापित कर सकते हैं। अगर बिजनेस नहीं चल रहा है, धंधा बहुत कम हो गया है, तो उस कंडीशन में भी आप इसको अपने घर में स्थापित कर सकते हैं, जिससे कि आपका धंधा काफ़ी अच्छा चलेगा और हर प्रकार से आपको लाभ देखने मिलेगा। दोस्तों आप ये जेर हमसे प्राप्त कर सकते हैं। ये जेर हमारे पास इतनी ही अवेलेबल हैं और जैसे आती जाती हैं वैसे आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। ये काफ़ी रेयर चीज़ होती है, बहुत लोग डिमांड करते हैं, कुछ लोगों को बहुत वर्षों में इस चीज़ को मिल पाती हैं।
क्योंकि बहुत कम आती हैं ये, बहुत ही मुश्किल होता है। भील प्रजाति के आदिवासी ये प्राप्त करते हैं और उनसे ही शुद्धिकरण करके वहीं पर इसका शुद्धिकरण किया जाता है। इसके बाद इसको सिद्ध किया जाता है। किसी भी प्रकार की वस्तु को सबसे पहले शुद्धिकरण होता है, जिसमें कुछ प्रकार के लेप लगाए जाते हैं, वही लेप इसमें लगे हुए हैं। ये शत प्रतिशत असली kali billi ki jer है, बहुत ज़्यादा दुर्लभ होती है। इसके प्रयोग बहुत सारे हैं, फ़ायदे बहुत सारे हैं। ये देख सकते हैं इसकी जो कॉर्ड है, कॉर्ड बिल्कुल क्लियर है, इसकी मोटी कॉर्ड है, ये दो कॉर्ड एक साथ है इसमें। तो ये देखिए, ये यहाँ से बच्चा अंदर बाहर निकलता है इस जेर में से, तो ये गेप बना होता है। ये एक थैली टाइप की होती है जो काफ़ी पवित्र मानी जाती है और काफ़ी जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है। यदि पुराने ग्रंथों में भी आप देखेंगे तो इसका बहुत अच्छी तरह से वर्णन किया गया है कि असली kali billi ki jer कैसी होती है और कैसी दिखती है, क्या इसके उपयोग हैं, कैसे सिद्धिकरण किया जाता है और कैसे इसमें को घर में स्थापित किया जाता है। अनेक प्रकार के लाभ हैं दोस्तों, इसको आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए कॉल करिए, आप लोगों के नाम पर इसका सिद्धिकरण करके आप लोगों को दिया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय माँ काली। मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही जानकारी और ऐसी ही महत्वपूर्ण चीज़ें मैं आपको दिखाता रहूं कि कौन सी चीज़ का क्या प्रयोग है और कैसे उस चीज़ का आप लाभ ले सकते हैं। धन्यवाद।